हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम लोग क्लास सेवन के हिंदी बुक से पाठ मुक्ति के प्रश्नों को सॉल्व करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। पहला प्रश्न है, यह कैसे पता चलता है कि चिड़िया के गृह प्रवेश का मौसम शुरू हो गया है? इसका उत्तर हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। अक्टूबर नवंबर में जब चिड़िया दीवार पर टंगी किसी पेंटिंग के पीछे, अलमारी के ऊपर, बुक शेल्फ के अंदर अथवा बाथरूम या ड्रेसिंग टेबल के आजू बाजू वह अपनी ज़रूरत और पसंद की जगह खोजने लगती है। बार बार वह अंदर आकर अपनी चुनिंदा जगहों पर बैठ जाएगी और सारा घर चींची के शोर में डूब जाएगा। तभी पता चलता है कि चिड़िया के गृह प्रवेश का मौसम शुरू हो गया है। दूसरा प्रश्न है, चिड़िया के गृह प्रवेश के शुरुआत में घर वालों की क्या प्रतिक्रिया हुई और बाद में उसमें क्या बदलाव आया? इसका उत्तर देखते हैं। चिड़िया के गृह प्रवेश के शुरुआत में बच्चे उसका पीछा करने लगते हैं। घर के लोग तिनका उठाकर खिड़की से बाहर कर देते हैं। बाद में घर के लोग उसकी घोंसला निर्माण को स्वीकार कर लेते हैं। अगला प्रश्न है, लेखक के घर में घोंसला बनाने के लिए चिड़िया ने क्या क्या प्रयत्न किया? तो इसका उत्तर देखिए, लेखक के घर में घोंसला बनाने के लिए चिड़िया ने पहले खिड़की से प्रवेश किया और चीं चीं करती हुई स्थान निश्चित किया, फिर तिनके लाकर घोंसला निर्माण शुरू कर दिया। चौथा प्रश्न है, लेखक की पत्नी और उसकी पोती ने लेखक के किस व्यवहार पर ठहाका लगाया? इसका उत्तर देखिए, लेखक की पुस्तकों पर चिड़िया ने बीट कर दी थी, वह चिड़िया को डांटने लगा। इस पर उसकी पत्नी और पोती को लगा कि लेखक अपने आप बात कर रहे हैं, जैसे सनकी हो। लेखक के इसी व्यवहार पर दोनों ने ठहाका लगाया। अगला प्रश्न है, घर के लोगों ने चिड़िया को घोंसला बनाने से रोकने के लिए क्या क्या उपाय किए? इसका उत्तर होगा, घर के लोगों ने चिड़िया को घोंसला बनाने से रोकने के लिए घर की खिड़कियां बंद कर दी, उसके लाए तिनकों को घर से बाहर फेंक डाला। चिड़िया के पीछे बच्चे भाग भाग कर उसे खदेड़ने लगे। अगला प्रश्न देखते हैं। प्रश्न है, कहानी के आधार पर सिद्ध कीजिए कि मुक्ति का सुख केवल मुक्ति पाने वाले को ही नहीं मिलता, बल्कि उनको भी प्राप्त होता है जो दूसरों को मुक्त कराने में सहायक होते हैं। इसका उत्तर हम लोग इस तरह से लिख सकते हैं। लेखक ने जब पड़ोसी की खिड़की तोड़कर चिड़िया और उसके बच्चे को मिलवा दिया तो उसे आत्मसंतुष्टि हुई। इससे हम कह सकते हैं कि ये मुक्ति का सुख पाने वाले को ही नहीं बल्कि मुक्तिदाता को भी मिलता है। अगला प्रश्न है, इस कहानी में चिड़ियों के संबंध में कौन सी तीन स्थितियां आई हैं? इन तीनों स्थितियों पर लेखक की क्या प्रतिक्रिया हुई? तो इन कहानी में जो परिस्थितियां आई हैं उसमें हमें उन परिस्थितियों को लिखना है और उसमें लेखक की प्रतिक्रिया को लिखनी है। तो ये देखिए क्या है, कहानी में चिड़ियों के संबंध में तीन स्थितियां एवं इन स्थितियों में लेखक की निम्न प्रतिक्रिया हुई। पहला है घोंसला बनाने में। जब चिड़ियाघर में घोंसला बनाने का प्रयास कर रही थी तो लेखक द्वारा उसका विरोध किया जा रहा था। अगला स्थिति है चिड़िया का मुक्ति के लिए छटपटाहट। जब चिड़िया मुक्ति के लिए छटपटा रही थी तो लेखक ने चिड़िया को पड़ोसी के घर से मुक्त कराया। अगला स्थिति है मुक्ति की प्रसन्नता। लेखक द्वारा पड़ोस के घर में कांच की खिड़की तोड़कर चिड़िया को आज़ाद कराने पर लेखक को प्रसन्नता का अनुभव हुआ। आठवां प्रश्न है, दोनों की शैतानी धूप पर ओस की पहली बूंद की तरह ताजगी भरी और प्यारी थी। इस कथन का आशय स्पष्ट करना है। ठीक है, तो इस कथन का तात्पर्य यह है कि बच्चे और पक्षियों का कलक एक समान होता है। बच्चों की किलकारियों से घर भरा पूरा लगता है। जब किताबों पर बैठ करके चिड़िया ने शैतानी की थी और चिंकी ने ताली बजाकर और ठहाका लगाकर लेखक को परेशान किया था, तो वह ओस की पहली बूंद की तरह ताजगी भरी और प्यारी थी।